नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो दोस्तों आज एक नए सब्जेक्ट की शुरुआत करेंगे हम, और वो होगा बीकॉम सेमेस्टर सिक्स। ठीक है, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पे किस किस सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, जैसे कि पर्सनल फाइनेंस है, ये है ई कॉमर्स है, company law, income tax, corporate accounting, cost accounting. ये मैं जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ इसलिए आप पूरा पढ़ नहीं पा रहे होंगे, ठीक है, आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए थोड़ा सा एक क्विक इन्फॉर्मेशन आपको देने की कोशिश की है मैंने। ये सब चीज़ें हैं जो अभी तक मैंने फिनिश की है। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि आज कौन सा सब्जेक्ट हम शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले चलते हैं अपनी DUSOL की वेबसाइट पे और कंटिन्यू टू वेबसाइट पे करेंगे हम। CBCS पे क्लिक करो और आप जाओ आप UG स्टडी मटेरियल। तो अब हम चलते हैं बीकॉम सेमेस्टर सिक्स। एक ऐसा कॉमन सब्जेक्ट लेंगे जो बीकॉम ऑनर्स सेमेस्टर सिक्स में भी है और बीकॉम सेमेस्टर सिक्स में भी है। ठीक है, मैं कोशिश करूँगा कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट को एक्सप्लेन करूँ जिससे जो जो टेक्निकल चीज़ें हैं जो आपको समझने में हेल्प हो। तो हम शुरू कर रहे हैं यहाँ से international business. ये जो international business है वो बीकॉम सेमेस्टर सिक्स में भी है, ऑनर्स, ऑनर्स सेमेस्टर सिक्स में भी है और बीकॉम पास में भी है। तो हम इसे ही समझेंगे और इसी को समझने की कोशिश करेंगे इस सब्जेक्ट को, international business को। ठीक है, तो आप भी डाउनलोड कर लो इसे। मैंने डाउनलोड कर लिया है, इसे ओपन करते हैं। चलो जी, पहले देख लेते हैं इसका क्या सिलेबस है। ठीक है, तो अक्सर मैं सबसे पहले वीडियो में सिलेबस एक्सप्लेन करता हूँ। तो अपना यूनिट वन, एक सेकंड, ये लगता है यहाँ से ओपन करना सही नहीं है, इसको हमें सेव करना होगा। आप भी जब तक डाउनलोड कर लो यार इस बुक को, है ना, समझते हैं इसमें क्या टेक्निकल टर्म्स है जो एक्सप्लेन करने पे आपको ईजिली समझ में आ जाए। चलो, तो जैसे कि देखो यहाँ पे है ना, बी कॉम ऑनर्स के लिए भी और बी कॉम प्रोग्राम के लिए भी है, सेमेस्टर सिक्स है और कॉमर्स की बात कर रहे हैं। Discipline specific specific elective paper है international business, इसमें यूनिट वन टू थ्री फोर है, हम सारा कवर करेंगे। यूनिट वन यूनिट वन है जिसमें चार लेसन है। पहला लेसन international business की डेफिनेशन, उसके इम्पोर्टेंस और उसके नेचर को लेकर है। Lesson two scope of international business. Lesson three political system, कि क्या किसी कंट्री की पॉलिटिकल सिस्टम भी international business को इफ़ेक्ट करती है। Economic system, legal system, cultural environment and associated risk, ये सब देखेंगे। Lesson number four framework for analysing international business environment. फिर यूनिट टू है थ्योरीज ऑफ ट्रेड, ट्रेड की अलग अलग जो व्यापार करने की अलग अलग थ्योरीज हैं। फिर लेसन यूनिट थ्री में lesson number one W T O world trade organisation, lesson number two India and world trade organisation. फिर यूनिट फाइव है I T and international business. हम एक एक यूनिट एक एक चैप्टर समझेंगे और मैं शायद अगर स्लो लगूँ आप लोगों को तो प्लीज़ यूट्यूब में ऑप्शन आता है, वीडियो को आप ज़्यादा स्पीड में देख सकते हैं, और अगर फास्ट लगूँ तो उसको स्लो भी कर लेना, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम लेसन नंबर वन, और लेसन नंबर वन है हमारा international business डेफिनेशन इंपॉर्टेंस। चलो पहले इस लाइन का मतलब एक जनरल सेंस में निकालते हैं कि मान लेते हैं कि जी हमें नहीं पता, कुछ भी नहीं पता इस सब्जेक्ट के बारे में, तो हम क्या समझेंगे। तो अगर हमने पढ़ा कि international business डेफिनेशन, इंपॉर्टेंस और नेचर, देखो international business मतलब अगर हम एक ही राज्य में अगर काम करते हैं तो बोलते हैं कि भाई विद इन स्टेट हो रहा है काम। एक राज्य से दूसरे राज्य में कर रहे हैं तो एक राज्य से दूसरे राज्य बोल देते हैं, इंटर स्टेट जनरली बोल देते हैं कि भाई one state to another state, है ना। और अगर सारे राज्यों में हम काम कर रहे हैं तो हम बोलते हैं कि भाई पूरे देश में अपना व्यापार है, पूरे देश में मेरा काम चलता है। लेकिन अब जब बात देश से बाहर हो, अपनी कंट्री से बाहर की बात हो रही है, मतलब कोई बंदा इंडिया का बंदा है वो अमेरिका के साथ काम कर रहा है, इंडिया का बंदा है यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ काम कर रहा है, तो उसे बोलते हैं international business. या फिर कोई बाहर की कंट्री हमारे साथ काम कर रही है या हमारे यहाँ उसके प्रोडक्ट बिक रहे हैं, तो इसे बोलते हैं international business. सर ये कैसे होता होगा? अरे भाई जब हम अपने प्रोडक्ट को किसी दूसरे कंट्री में बेचेंगे, इसे हम क्या बोलते हैं? एक्सपोर्ट कर दिया जी हमने अपने प्रोडक्ट को। एक्सपोर्ट को मतलब क्या बोलते हैं? निर्यात करना। आपने ये एक्सपोर्ट वर्ड अपनी नॉर्मल लाइफ में भी कई बार सुना होगा, जैसे कि कोई फ़ाइल अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो वहाँ पे आ जाता है कि एक्सपोर्ट करना है क्या, वर्ड टू एक्सेल, इस टाइप से चीज़ें होती हैं। लेकिन अगर हम इसी को business टर्म में समझें तो अपने प्रोडक्ट को किसी दूसरे कंट्री में भेजना वो एक्सपोर्ट कहलाती है। और अगर बाहर के कंट्री के प्रोडक्ट को हम इंडिया में बैठ के कंज्यूम कर रहे हैं तो वो इंडिया में हम कैसे कंज्यूम कर पा रहे हैं? किसी न किसी ने, बंदे ने उस गुड्स को क्या किया होगा, इम्पोर्ट किया होगा, आयात किया होगा। हिंदी में एक्सपोर्ट को क्या बोलते हैं, निर्यात। और जो हम बाहर से गुड्स लेके आते हैं या जिसे हम कंज्यूम कंज्यूम करते हैं अपने देश में, उसे बोलते हैं आयात, मतलब इंग्लिश में बोलते हैं इम्पोर्ट। तो अब हम आगे एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट ही यूज़ करेंगे, ठीक है। हिंदी थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकता है। तो हम यहाँ पे business टर्म्स को समझेंगे। लेकिन सर, सर क्या सिर्फ एक्सपोर्ट इंपोर्ट? अब एक्सपोर्ट के भी बहुत सारे तरीके हैं, वही सब हम इस पूरे सिलेबस में समझेंगे। और देखो ऐसा है, इन सब चीज़ों से जो लर्निंग मिलेगी ना, जो सीखने को मिलेगा, तो आपको पता चलेगा कि यार इन सब पे तो business ऑलरेडी कर रही है, कंपनीज कर रही है या लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने भी जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने वाली कंपनीज में मैंने काम किया हुआ है, तो मैंने वहाँ पे देखा है कि हाँ यार इस टाइप की चीज़ें होती हैं, ऐसे ऐसे प्रोडक्ट हम शिपमेंट भेजते हैं, कैसे वहाँ से पेमेंट आती है। तो मैं वो भी डिस्कस करूँगा कि कैसे मैंने क्या क्या सीखा, ठीक है। अब चलते हैं international business के बारे में। अब ये international business हुआ कैसे? भाई हम जब गुलाम थे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले की बात कर रहा हूँ, उसके बाद भी कई काफ़ी सालों तक, जब उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले क्या हुआ, एक ईस्ट इंडिया कंपनी आई और उसने business के पर्पज़ से इंडिया में मतलब उसकी एंट्री हुई, है ना, और वो business करते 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 उसने हमारे देश को ही गुलाम बना लिया, राइट। तो जब हम आज़ाद भी हो गए तो हमारे दिमाग में तो ये डर था कि भाई ऐसा है, इनको कभी या बाहर के किसी बंदे को आने ही नहीं देंगे अपने देश में। भाई जब बाहर के बंदे को आप आने नहीं दोगे, ठीक है ना, तो कोई आपके चीज़ों को भी तो बाहर नहीं जाने देगा। तो जब बाहर के बंदों को हम आने ही नहीं देंगे तो फिर international business होगा कैसे? तो उस टाइम international business पढ़ते भी नहीं थे। बात शुरू हुई 1991, नाइनटीन नाइन्टीज़ में आके हमारे देश के जो उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, वो उन्होंने एक पॉलिसी लाई कि भाई हम ग्लोबलाइजेशन को एक्सेप्ट करेंगे। ग्लोबलाइजेशन क्या, वैश्वीकरण हिंदी में। ग्लोबलाइजेशन का मतलब ये कि हम भी विश्व को अपना मार्केट बनाएंगे और विश्व के लोग भी हमें अपना मार्केट बनाए। मतलब ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ अपने प्रोडक्ट अपने ही देश में बेचेंगे, हम किसी दूसरे कंट्री को भी अलाउ करेंगे और हम भी किसी दूसरी कंट्री में जाएंगे, जिसे बोलते हैं ग्लोबलाइजेशन।
तो वो पॉइंट है यहाँ पे देखो ग्लोबलाइजेशन, कि भाई ग्लोबलाइजेशन की वजह से ही ये international business पॉसिबल हो पाया है, ठीक है। और आज देखो आप अपने घर में देख लेना, आपने, आप अपने इवन कपड़े जो हम पहनते हैं उसमें ऐसे ऐसे ब्रांड हम ब्रांड के कपड़े पहन रहे हैं जो ग्लोबलाइजेशन की वजह से उनके यहाँ पे आउटलेट्स खुले हुए हैं और आप पहन रहे हो, है ना। फ्रिज यूज़ कर रहे हो ऐसी कंपनीज़ का, जैसे सैमसंग का मान लेते मोबाइल है या फिर कोई और भी अदर इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स है, या गाड़ियाँ ऐसी हैं जो बाहर की टेक्नोलॉजी यूज़ करके यहाँ पे बनाई जा रही है, तो वो सब international business में आ जाता है जो कि ग्लोबलाइजेशन की वजह से ही पॉसिबल हुआ है। तो देखो वही है international business, मैंने जितना भी एक्सप्लेन किया अब उसी को उन्होंने थ्योरी में लिख दिया है कि भाई international business में ट्रांजैक्शंस जो होती हैं वो अक्रॉस नेशनल बॉर्डर्स, मतलब हमारे देश के बॉर्डर के बाहर, हमारे देश के बॉर्डर के बाहर होती हैं वो business, ठीक है। Satisfy the objective of individual, एक इंडिविजुअल भी कर सकता है, एक कंपनी के थ्रू हो सकती है, एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू हो सकती है। तो कोई बंदा अब इंडिविजुअल कैसे करेगा? फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, मान लो मैं इंडिया में हूँ और मैं यूएस के बंदे को अकाउंटिंग सर्विस देना चाहता हूँ, तो क्या चाहिए मुझे उसको सर्विस देने के लिए? उसके डाटा चाहिए, मुझे कंप्यूटर चाहिए, मुझे इंटरनेट चाहिए, मैं उससे कनेक्ट हो सकता हूँ, है ना। तो मैंने अपनी सर्विस क्या कर दी, एक्सपोर्ट कर दिया है, यहाँ बैठे बैठे उसको काम दे रहा हूँ, उसका काम कर रहा हूँ, उससे पैसे ले रहा हूँ। तो एक इंडिविजुअल कंपनी बहुत सारे प्रोडक्ट बना रही है, वो प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर देती है। इवन अब तो लोग इंडिविजुअल लोग भी जो बहुत सारे हैं जो अमेजन और इसके थ्रू अपने गुड्स को, अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है इंडस्ट्रियल प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के नाम से, जिसमें मैं इंडस्ट्री की प्रॉब्लम्स डिस्कस करता हूँ। उसमें जो काफ़ी ऐसे वीडियो हैं जिसमें बहुत सारे बिजनेसमैन जो है, छोटे छोटे बिजनेस मैन है या जो business कर रहे हैं, उनके कमेंट्स आए हुए हैं और उनसे मैं फिर वन टू वन कनेक्ट होता हूँ और फिर उनकी प्रॉब्लम सुनता हूँ कि हाँ उनको उनके business में क्या दिक्कत आ रही है। और फिर काफ़ी सारे जो उसमें कमेंट करने वाले लोग ऐसे हैं जो business कर रहे हैं, मतलब एक्सपोर्ट कर रहे हैं अमेजन के थ्रू, तो एक इंडिविजुअल एक्सपोर्ट कर रहा है और उसकी कुछ क्वेरीज रहती हैं। तो देखो ये सब ग्लोबलाइजेशन की वजह से वो international business कर रहे हैं। उन्होंने शायद international business पढ़ा या ना पढ़ा हो, लेकिन international business तो वो कर रहे हैं और उस business की वजह से उनको अब ऐसी चीज़ें जानने को मिल रही हैं, ऐसी चीज़ें सीखने को मिल रही हैं जो आप ऑलरेडी पढ़ रहे हो। अगर आप सिर्फ इसको थ्योरी सब्जेक्ट समझ के लेके चल रहे हो तो फिर तो ये गलती है, क्योंकि ये एक ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो मैं पढ़ाने की कोशिश करता हूँ, टिपिकल सब्जेक्ट्स, टेक्निकल सब्जेक्ट्स, जिससे आप अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करके या तो business बना सकते हो या ऐसे business में जॉब जब करने जाओगे तो प्राउडली बोलोगे कि भाई ये सब बीकॉम में मैं पढ़ के आया हूँ।
ऐसा ना हो कि भाई सर झुका रखा है हमने, पता नहीं, मैं शर्म से बोल भी नहीं पा रहे कि हमने बी कॉम किया है। तो मेरा ऑब्जेक्टिव बस यही है कि भाई मैं आपको पूरा सब्जेक्ट समझाऊं। कुछ बच्चों के कमेंट्स ऐसे आते हैं कि भाई अगर मुझे पूरा सब्जेक्ट ही पढ़ना था तो फिर आप क्यों ऐसे, आपके चैनल को हम क्यों देखें। मतलब उनको मेरे से चाहिए कि इम्पोर्टेंट टॉपिक्स बताऊं, इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बताऊं, उनको पेपर में क्या आने वाला है वो बता दूं, जो कि मेरे से पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि मुझे खुद आइडिया नहीं है कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं। मुझे बस इतना ही पता है कि ये सब्जेक्ट जो है ना वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपकी लाइफ के लिए, आपके आगे की इम्प्रूवमेंट के लिए। तो मेरा ऑब्जेक्टिव, जैसे मैं अप, मैं खुद की जो पढ़ाई करता हूँ उसमें मेरा ऑब्जेक्टिव होता है लर्निंग, कि उस सब्जेक्ट से मुझे सीखने को क्या मिला। मैं मैं भी किसी सब्जेक्ट को इस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ता कि ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, ये वो, ये सब्जेक्ट भी पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए। तो सॉरी ऐसे बच्चों के लिए जो मेरे से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैं उनको बहुत ही शॉर्टकट तरीके से चीज़ें बता दूंगा, शायद पंद्रह बीस मिनट में पूरा सब्जेक्ट ख़त्म करा दूंगा, तो मेरे से वो पॉसिबल नहीं है। मैं टाइम लूँगा और मैं मैं आपको समझाते हुए आगे बढ़ाऊँगा, ठीक है। तो अभी भी ऐसे जो बच्चे हैं जो सिर्फ बीस बीस मिनट या फिर बीस पच्चीस मिनट में सब्जेक्ट फिनिश करना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियोज़ नहीं है। ये वीडियोज़ उनके लिए है जो पूरा सब्जेक्ट समझना चाहते हैं, लर्निंग लेना चाहते हैं उससे, और उसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, ताकि कल के जॉब मिले। जब जॉब मिल के, जब जब जॉब मिलेगी ना, और उसके बाद जब अर्निंग शुरू होगी, और फिर आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, पेरेंट्स का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, उनको जब अच्छा लगेगा कि हाँ बच्चा ग्रेजुएट हो गया तो उसको जॉब उसको जॉब मिल गई है, उसने अपना एक काम ओपन कर लिया या अपना काम कर रहा है, तो वो एक अलग लेवल की है। उनको फिर ये नहीं चाहिए होता है कि भाई आपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ के पास किए हैं या क्या किया। चलो, international business होपफुली जो मैंने एक्सप्लेन किया वो आपको समझ में आ गया होगा। अब प्लीज़ इसको बस थोड़ा सा रीड आउट कर लेना। इसमें यही सब लिखा है कि ग्लोबली ट्रेड कर सकते हैं, ग्लोबलाइजेशन की वजह से फ्री में ट्रेड कर सकते हैं, कोई बैन नहीं है ज़्यादा। हाँ, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, कॉम्प्लाइंसेज हैं, कुछ लॉ बनाए गए हैं जो फॉलो करना है, जैसे फेमा है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, जो बताता है कि भाई कैसे पैसा आएगा फॉरेन करेंसी में, उसका कैसे यूटिलाइजेशन होगा। लेकिन ग्लोबलाइजेशन को एडॉप्ट करके यहाँ पे हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं अपना प्रोडक्ट और एक्सपोर्ट कर रहे हैं आसानी से किसी अदर कंट्रीज़ को, ठीक है। अब देखते हैं इम्पोर्टेंस क्या है international business का। एक बात बताओ, जो प्रोडक्ट हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ जैसे कि बोल सकते हैं कि हम डेवलपिंग कंट्री हैं, या मतलब विकासशील देश हैं, तो यहाँ पे गरीबों की संख्या भी ज़्यादा है। ऐसी संख्या, ऐसे लोगों की संख्या ज़्यादा है जिसको माल चीपेस्ट चाहिए, मतलब जिसको सस्ता चाहिए।
ठीक है, वो सस्ते या वॉल्यूम में चाहिए, ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए, लेकिन सस्ता चाहिए। लेकिन जब हम बाहर बेचेंगे तो वहाँ की मेंटालिटी, वहाँ का एनवायरनमेंट, वहाँ की अर्निंग लेवल सब अलग है, विदेशों या अलग-अलग कंट्रीज़ का अलग-अलग लेवल है। तो अगर मान लो हम अमेरिका में बेच रहे हैं किसी प्रोडक्ट को, तो हम जो यहाँ चीज़ सौ रुपये में बेचेंगे, हम कोशिश करेंगे ना वहाँ में हम हज़ार बेचेंगे, मतलब वहाँ पे हायर प्रॉफिट कमाने की कोशिश करेंगे या नहीं करेंगे। भाई business ही एक्सपोर्ट इसीलिए कर रहे हैं कि भाई यहाँ तो भैया इतना परफेक्ट मार्केट है, यहाँ पे तो एक प्रोडक्ट पे इतना ज़्यादा कंपटीशन है कि भाई प्रॉफिट कमाना बहुत मुश्किल हो रहा है, राइट। तो चलते हैं एक्सपोर्ट करते हैं, तो वहाँ पे हायर रेट ऑफ प्रॉफिट होगा, इस उम्मीद से हम business करने की सोचते हैं। Expanding the production capacity beyond the demand of the domestic country, मतलब डोमेस्टिक कंट्री कौन है? इंडियन कंट्री, इंडिया की बात हो रही है डोमेस्टिक। हम जब भी डोमेस्टिक कंट्री देखोगे ना इस सब्जेक्ट में, तो डोमेस्टिक का मतलब अपनी बात हो रही है, इंडिया की बात हो रही है। तो भैया इंडिया में प्रोडक्शन कैपेसिटी मेरे, मेरे फैक्ट्री में मान लेते हैं कि भाई एक लाख क्वांटिटी या एक लाख पीस कपड़ा हम बना सकते हैं, ठीक है, और मेरे पास ऑर्डर ही है इंडिया में डोमेस्टिक मार्केट में कि भाई मैं तो डोमेस्टिक मार्केट से मेरे पास अस्सी हज़ार पीस का ऑर्डर आ जाता है, तो एक लाख क्वांटिटी जो मैंने बनाया है उसमें अस्सी हज़ार तो मैं डोमेस्टिक में सप्लाई कर दूंगा, इंडिया में सप्लाई कर दूंगा, लेकिन जो बीस हज़ार की जो कैपेसिटी रहेगी वो तो अनयूटिलाइज ही रह गई, और मैं उसको पूरा बना के भी क्या करूँगा जब उसके ऑर्डर ही नहीं आने। तो मैं क्या करूँगा, उस प्रोडक्शन कैपेसिटी को यूज़ करूँगा, बीस हज़ार क्वान्टिटी बनाऊँगा और उसको एक्सपोर्ट कर दूँगा। तो मैंने क्या किया, अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ा दिया, जो कि मैं अभी अस्सी हज़ार ही कर रहा था, अब मैं बीस हज़ार और करूँगा और एक्सपोर्ट कर दूँगा, या फिर कल के एक नई फैक्ट्री खोल दूंगा और अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी जो एक लाख की है फ़िलहाल उसको हम दो लाख कर देंगे, अस्सी हज़ार इंडिया में कर देंगे और एक लाख बीस हज़ार बाहर कर देंगे। तो प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाना, ये है international business का importance. Severe competition in the home country, भैया हमारे देश में इतना कंपटीशन है, परफेक्ट मार्केट है। परफेक्ट मार्केट में क्या होता है, आप अपने रेट पे तो मतलब रेट तो बढ़ा ही नहीं सकते, रेट में अगर थोड़ा सा भी ऊपर नीचे किया ना तो भैया पचास पचास पैसे के लिए कस्टमर मूव कर जाते हैं, और जब कस्टमर मूव कर जाएंगे तो तुम्हारा क्या हाल होगा, ठीक है ना। तो भैया इस कंपटीशन को ख़त्म करने के लिए हम अपने दूसरे देश चलते हैं, दूसरे देश में बेचेंगे। लिमिटेड होम मार्केट, यहाँ की मार्केट लिमिटेड है, ऑडियंस लिमिटेड है, पब्लिक एक, एक ही सेक्टर के पब्लिक है, चीपेस्ट चाहिए चीपेस्ट चाहिए, इस टाइप की चीज़ें। पॉलिटिकल कंडीशन, अरे यार यहाँ तो business करने के लिए इतनी सारी प्रॉब्लम्स है किसी देश में। अब मान लेते हैं अगर ऐसे राज्य में हमें business सेट करना है जहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टी है वो business को स्टेबिलिटी मतलब business को सेफ्टी नहीं प्रोवाइड कर सकते, ठीक है, पता नहीं कोई बेच, जिसको हम माल बेचेंगे, प्रोडक्ट बेचेंगे, वो पैसा देगा नहीं देगा। Now availability of technology and managerial competence, जो हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है, ऐसी टेक्नोलॉजी जो अभी प्रेजेंट में नहीं है, international business के थ्रू हमें बाहर से वो टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। जैसे हीरो होंडा, होंडा बाहर की कंपनी है, हीरो इंडियन कंपनी है। होंडा वालों ने अपनी टेक्नोलॉजी हीरो को दे दिया, business कर रहे हैं, बना रहे हैं और पूरे वर्ल्ड में बेच रहे हैं अपनी गाड़ियाँ। मारुति सुजुकी, सुजुकी बाहर की कंपनी है, उसने अपनी टेक्नोलॉजी दे दी इनको, इनके पास मैन पावर था, इनके पास फैक्ट्री थी, इनके पास कैपेसिटी थी प्रोडक्शन करने की, कर लिया। ठीक है, कॉस्ट ऑफ मैन पावर और ट्रांसपोर्टेशन, भैया इंडिया में तो मैन पावर सस्ती है क्योंकि यहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा है, एक जॉब को करने के लिए दस-दस लोग आ जाते हैं। आप कंपटीशन एग्ज़ाम में जाओ, तैयारी करो कभी, या आप कर भी रहे होंगे, तो वहाँ पे एक जॉब या एक वैकेंसी या हज़ार वैकेंसी निकलती तो पता नहीं लाख लाख वैकेंसी को फिल करने के लिए बच्चों की भीड़ होती है, उसके एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होता है। एक सेकेंड यार, एक सेकेंड, सॉरी सॉरी सॉरी, पापा का फ़ोन है। हेलो पापा, मैं कॉल करता हूँ, अभी एक क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ठीक है, चलो जी, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। मैं, मैं शुरुआत में ना थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगाता ही हूँ ताकि उस सब्जेक्ट का बेस बन जाए, फिर आगे अगर मैं थोड़ा सा स्पीड भी बढ़ाऊंगा ना तो आपको सब समझ में आ रहा होगा, हाँ हाँ इसका मतलब यही है। ठीक है, now nearness to raw material, यहाँ पे हम क्यों माल बनाएंगे और क्यों फिर बाहर बेचेंगे? भाई यहाँ पे इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हमें रॉ मटेरियल ईजिली मिल जाएगा अपने प्रोडक्ट को बनाने के लिए। अब है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, एलपीजी। देखो लिबरलाइजेशन में क्या हुआ, पहले ना business करने के लिए सरकार से 10 लाइसेंस 20 लाइसेंस लेने होते थे, ठीक है, लेकिन सरकार ने बोला तो 1991 से शुरुआत और होते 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 अभी और ज़्यादा ease, ease of doing business वाली बात होती है कि भाई ठीक है आपको ज़्यादा लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब मुझे याद है जब मैं जीएसटी पढ़ रहा था तो जीएसटी के चैप्टर में जब रजिस्ट्रेशन का चैप्टर आया तो पढ़ते पढ़ते मैंने लैपटॉप लिया और ख़ुद से रजिस्ट्रेशन के चैप्टर को जो जो मैंने पढ़ा वो प्रैक्टिकली करने लग गया, तो मेरा अमित एंटरप्राइजेस का जीएसटी नंबर आ गया।
जीएसटी के डिपार्टमेंट से जो जो मैंने पढ़ा वो वो मैंने फॉलो कर लिया। तो ये क्या है, लिबरलाइजेशन की वजह से मुझे कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ज़्यादा लाइसेंस लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। नाउ प्राइवेटाइजेशन, अभी आप कई बार अखबार में सुनते होंगे या न्यूज़ में सुनते होंगे कि भाई सरकार ने इसका काम दे दिया प्राइवेट कंपनी को, रेलवे का सफाई का काम दे दिया प्राइवेट कंपनी को, सरकारी ऑफिस में कॉन्ट्रैक्टर के कॉन्ट्रैक्ट पे बंदे काम कर रहे होते हैं। ये प्राइवेटाइजेशन इसलिए हुआ ताकि भाई सरकार को कम कॉस्ट में अच्छी क्वालिटी की सर्विस मिल जाए, ठीक है। या जहाँ पे प्रोडक्शन कैपेसिटी इंप्रूव नहीं हो रही थी या सरकार ज़्यादा ध्यान नहीं दे, दे पा रही थी, और ग्लोबलाइजेशन में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। और to increase market share, market share को बढ़ाने के लिए भी international business काम आता है, ठीक है। अब जैसे border business, cross border business बढ़ेगा, ठीक है ना, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो होंगे वो उसका ध्यान रखती है कि भाई कोई और कंट्री रोकने, रोक तो नहीं रही है किसी को, किसी के प्रोडक्ट को एंट्री होने। मान लो कि मैं इंडिया में बैठा हूँ, मैंने अपना माल तैयार कर लिया, प्रोडक्ट बना लिया, मैं यूएस में भेजना चाहता हूँ, और यूएस की जो गवर्नमेंट है वो उसने अपना एक लॉ बना दिया कि भैया इंडिया से जो भी माल आएगा उस पर इतना इंपोर्ट ड्यूटी ले लो, क्योंकि उनके लिए तो इंपोर्ट हो गया ना, हमारे लिए तो एक्सपोर्ट है, जो हमारे लिए एक्सपोर्ट है वो उनके लिए इंपोर्ट है। तो भाई उस पर इतना इंपोर्ट ड्यूटी ले लो, इतना कस्टम ड्यूटी ले लो कि कोई बंदा इंपोर्ट ही ना करे इंडिया से गुड्स। तो ऐसी चीज़ों को रोकने के लिए, ऐसी चीज़ों पर ध्यान देने के लिए डब्ल्यू टी ओ है, तो डब्ल्यू टी ओ बनाया गया। तो आई होप आपको international business सब्जेक्ट का फ्लो समझ में आ रहा होगा कि हम किस तरीके से जा रहे हैं, ठीक है। अब इसी पे है कि below are the list on what make international business important. कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो international business को इम्पोर्टेंट बनाती है। देखो, इट एक्वायर्स मोर सेल। अब यही बात हुई ना, जब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा तो भाई ज़्यादा माल बेचने के लिए ही तो है international business. अब मेरा माल ही नहीं बिकेगा, मेरा मार्केट शेयर ही अगर नहीं बढ़ेगा तो क्यों करूँ मैं international business भाई। तो international business हम किस लिए कर रहे हैं? ज़्यादा सेल करने के लिए। इट ओपन्स न्यू अपॉर्चुनिटीज, नया अपॉर्चुनिटी हमारे लिए कैसे भाई, जो स्किल हमारे पास नहीं है, जो नॉलेज हमारे पास नहीं है, वो हम बाहर से सीख लेंगे, बाहर की कंपनियों से हम या उनको यहाँ अलाउ कर लेंगे। जैसे होंडा से हमने उसकी टेक्नोलॉजी देखी, सुजुकी से हमने टेक्नोलॉजी ली है, समझ रहे हो आप, या उनसे ट्रेनिंग ले लेंगे। तो जैसे हमारे अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी आज आप बी कॉम कर लोगे, एम कॉम कर लोगे, कल की नौकरी करोगे या फिर जो भी अपना business करोगे, तो अपॉर्चुनिटी मिलेगी ना आपको पैसे कमाने की, पैसे अर्न करने की। तो नई नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, नए नए दोस्त बनेंगे, ऑफिस के कलीग्स मिलेंगे, business पार्टनर्स मिलेंगे, ठीक है। तो हमारे कंट्रीज़ में जितने फॉरेन कंपनीज आएंगे वो हमारे, हमें मैन पावर के साथ साथ हमारे business को तो चलाने में भी हेल्प करेंगे, हमें स्किल और नॉलेज भी देंगे, ठीक है ना। और देखो, will gain income to provide the need of our family. Finally भाई बात तो वहीं आ रही है कि अपने परिवार के लिए कमाए, कमा पाएंगे पैसे, उनकी ज़रूरत पूरी कर पाएंगे, ठीक है ना। बातें जितनी भी बना लो, ज़रूरतें पूरे करने के लिए तो पैसे चाहिए ही ना, ठीक है। चलो, इट गिव्स न्यू टेक्नोलॉजीज। ये हमें क्या देगा international business? नई टेक्नोलॉजीज देगा। नई टेक्नोलॉजीज इन द सेंस कि जो चीज़ें हमें, हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है, जैसे कि हीरो वाले के पास टेक्नोलॉजी नहीं थी कि वो कार कैसे बनाते, तो होंडा वालों ने दिया ना उन्हें, मारुति के पास नहीं था तो सुजुकी वालों ने दिया, फिर हमने खुद भी सीखा, फिर टाटा ने अपनी खुद की टेक्नोलॉजी बेस्ड कार भी बनाई। और आई थिंक टाटा पहली कंपनी है जिसने खुद टेक्नोलॉजी डेवलप करके खुद की पहली कार लॉन्च की। और मैंने रतन टाटा जी का इंटरव्यू भी सुना था जिसमें वो क्या भी रहे थे कि जब वो खुद की टेक्नोलॉजी को यूज़ करके पहली बार अपना कार लॉन्च कर रहे थे, शायद टाटा इंडिका, तो उनके फ्रेंड्स लोगों ने बात करना बंद कर दिया था कि भाई ये तो बहुत बड़ा फ्लॉप होने वाला है, हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी ही नहीं कि हम अपनी कार खुद बना सकते हैं। और वो बहुत ही बड़ा business गेन रहा उनके लिए, और इंडिया में फिर दूसरों की हिम्मत बनी कि हाँ भाई हम भी बना सकते हैं। तो देखो ऐसे ही होता है। इट यूटिलाइजेस द रिसोर्स. भाई हमारे यहाँ जो फ्यूल है, हमारे यहाँ जो मिनरल्स है, ठीक है ना, वो हम शेयर कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। हमारे यहाँ क्या मैन पावर है, उसको ज़्यादा अच्छे से यूटिलाइज करवा सकते हैं। भाई बाहर की कंपनी ने अगर ऑर्डर दिया तो हम यहाँ पे ज़्यादा लेबर, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकते हैं ना। या हमारे पास मान लो कुछ ऐसे फ्यूल्स हैं, मिनरल्स हैं जो हमारे पास ऐसे ही पड़ा हुआ है जिसका हम यूज़ नहीं कर पा रहे, किसी और कंट्री को चाहिए भाई वो, तो दो ना उसको और लो ना खूब सारा पैसा उससे। क्लियर है? तो जो रिसोर्सेज यहाँ अवेलेबल है वो अगर वेस्ट हो रहा है तो उसको किसी और के साथ शेयर करो और शेयर करके अर्न करो प्रॉफिट या पैसा कमाओ, ठीक है। वो तभी होगा ना जब international business होगा। Now it provides quality product. International business से जब हमारी चीज़ें इम्प्रूव होगी, हमारे पास अच्छा ब्रांड होगा, हमारे पास अच्छा डिज़ाइन होगा, हमारे पास अच्छे फीचर्स वाले होंगे, तो हमारे प्रोडक्ट की क्वालिटी भी तो हाई होगी। आई थिंक समझ में आ रहा होगा आपको। It helps in earning foreign exchange. भाई अल्टीमेटली ये तो गवर्नमेंट का भी काम हम कर रहे हैं international business करके। भाई गवर्नमेंट को फॉरेन रिजर्व बनाना है, फॉरेन करेंसी, खूब सारे डॉलर्स रखने फॉरेन रिजर्व में आरबीआई को। international business करोगे तो बाहर से पैसा आएगा, और गवर्नमेंट तो ऐसे लोगों को इंसेंटिव भी देती है एक्सपोर्टर्स को, ड्रॉबैक के नाम से, लाइसेंस के नाम से। वो तो बेचारे, वो तो मतलब इंसेंटिव पे भी कमा लेते हैं पैसे, गवर्नमेंट से खूब सारा इंसेंटिव मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि आप फॉरेन एक्सचेंज ला के दे रहे हो, आप फॉरेन की करेंसी ला के दे रहे हो सरकार को, ठीक है। और सरकार तो चाहती है कि उसके पास फॉरेन करेंसी का रिजर्व हमेशा रहे, ताकि उसके पास कभी भी जब फॉरेन करेंसी में पेमेंट करने की बात आएगी तो कमी ना रहे, इधर उधर देखना ना पड़े, किसी दूसरी कंट्री से हेल्प ना लेनी पड़े। It acquires investment in infrastructure. इससे क्या होता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें इन्वेस्टमेंट बढ़ती है। नोएडा में पूरी दुनिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री है सैमसंग की, और सैमसंग एक कोरियन कंपनी है, कोरिया की कंट्री है, कोरियन कंपनी है, और उसने सबसे बड़ा फैक्ट्री आउटलेट जो है वो बना, मतलब फैक्ट्री बनाया हुआ है नोएडा में। तो एक बात बताओ, नोएडा की ज़मीन पे वो फैक्ट्री बनाया, वो पूरा सेटअप बनाया, वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ, तो हमारे देश में ही तो हुआ है। तो इन्वेस्टमेंट हुआ नहीं हुआ? उसकी इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में हो गई ना, और एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट हुई हो तो अलग बात है। चलें आगे चलें। आई आई होप आपको समझ में आ रहा होगा यार, प्लीज़ अगर समझ में आ रहा होगा तो Like कर देना वीडियो को, और शेयर करना दोस्तों के साथ, और कमेंट में बताओ भाई कि तेरा समझाया हुआ या तेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है और नहीं आ रहा है वो भी बता देना, ठीक है। Now nature of international business, international business का नेचर क्या है? फर्स्ट, एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे कैसी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए? बिल्कुल एक्यूरेट, बिल्कुल सही और सटीक। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाली इन्फॉर्मेशन से काम नहीं चलेगा, ठीक है ना। Information not only accurate but should be timely. भाई कोई भी जानकारी सिर्फ सही होने से मतलब नहीं है, वो टाइमली भी होनी चाहिए। जिस समय पे उस इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है उस समय पे वो अवेलेबल भी हो। अगर मैं तुमसे अभी पूछूं कि भाई टाइम क्या हो रहा है और तुम मुझे बताओगे पंद्रह मिनट बाद, तो मान लो कि अगर कोई ऐसा काम है जो मुझे अगले पाँच मिनट बाद ही करना था, तो तुम पंद्रह मिनट बाद टाइम बता के भी तुम मुझे गलत ही बता रहे हो। क्या फ़ायदा कि तुमने सही टाइम बताया कि हाँ भाई टाइम ये है, मुझे काम करना है पाँच मिनट बाद, तुम बता रहे हो पंद्रह मिनट बाद, और पंद्रह मिनट बाद जो टाइम बता रहे हो वो सही बता रहे हो कि भाई हाँ अभी तो ये हो रहा है, बट वो तो अब मेरे लिए बेकार है। तो now information not only accurate but should be timely. कोई रिपोर्ट्स, कोई रिपोर्ट मुझे एवरी मंडे चाहिए ताकि मैं उसको वीकली प्लान करूँ। अगर वो रिपोर्ट मुझे मेरी टीम से बृहस्पतिवार या ट्यूसडे वेडनेसडे को अगर मिलेगा तो मैं तो टाइमली डिसीजन नहीं ले पाऊँगा ना। तो इन्फॉर्मेशन वो बेकार है जो टाइमली ना मिले, ठीक है।
The size of the international business should be large. जो international business है उसका जो साइज़ है वो बड़ा होना चाहिए। सिर्फ हम एक ही कंट्री पे फोकस नहीं करेंगे। यूरोपियन कंट्रीज है बहुत सारी, कितने देश हैं हमारे, अ, मतलब पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में कितने देश हैं? आई थिंक 195 कंट्रीज है या 200 है, अब मैं नहीं पता, लेकिन आप चेक कर लेना। तो मैं अपने मार्केट को बहुत बड़ा लार्ज बनाना है, ठीक है। Market segmentation based on geographic segmentation. Geographic मतलब एरिया के बेस पे हमारा मार्केट डिसाइड होगा, मार्केट सेगमेंट डिसाइड होगा कि कौन सा एरिया, कौन सा पॉपुलेशन किस एरिया में है, ताकि हम भाई हर कोई बंदा अपने प्रोडक्ट को वहीं पे फोकस करना चाहेगा, वहीं बेचना चाहेगा जहाँ पे लोग हों, समझ रहे हो। International market है more potential than domestic market. भैया international मार्केट को ज़्यादा है पोटेंशियल है, ज़्यादा मार्केट शेयर मिल सकता है, ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। डोमेस्टिक मार्केट में बहुत कंपटीशन है, छोटे छोटे बिजनेसमैन, छोटे छोटे दुकान वाले, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। अब देखते हैं expansion of international trade. In the past 30 years the volume of international trade has expanded from 200 billion to over 7.5 trillion. तो सोचो 30 सालों के अंदर अंदर जो international ट्रेड है कहाँ हो गया, 200 बिलियन डॉलर से बढ़ के 7.5 ट्रिलियन डॉलर हो गया। कितने फास्ट हम बढ़ रहे हैं, हमारी प्रेजेंस कितनी तेज़ी से बढ़ रही है अलग-अलग देशों में, अलग-अलग देशों में इंडिया के बारे में, इंडिया के यूथ के बारे में, इंडिया के पॉपुलेशन के बारे में, इंडिया की गवर्नमेंट के बारे में, इंडिया के बिजनेसमैन के बारे में, इंडिया की इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सोशल कल्चर के बारे में कितनी ज़्यादा एक्सपेंशन हो रही है, ठीक है। Now the sale of foreign affiliates of multinational corporates are now twice as high as global export. तो वही सारी चीज़ें कि भैया फॉरेन जो मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस कंपनीज हैं वो अब दुगुनी हो गई है, ग्लोबली एक्सपोर्ट कर रहे हैं, वही सारी चीज़ें। अब ये तो छोटी-छोटी चीज़ें हैं कि भैया हाँ अभी रिसेंटली चेंज ये हुआ है कि वर्ल्ड ट्रेड डिक्लाइन हुआ dramatically after 2000 but is again on the rise. ये सब यही होता है यार, रिसेशन आ जाता है, मंदी आ जाती है, तो आगे बढ़ता भी रहेगा, घटता भी रहेगा, है ना। ग्लोबलाइजेशन को एक्सेप्ट कर रहे हैं, सब एक्सेप्ट कर रहे हैं, एक्सेलरेट हो रहा है, regionalisation is taking place resulting trading blocks. कई बार क्या होता है कि अब जैसे हम भी अपने देश में क्या करते हैं, अ, जैसे सरकार ने बोला कि भाई लोकल को वोकल करना है, कि हमारे जो लोकल प्रोडक्ट्स हैं उसको और ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड करो, बढ़ावा दो, बढ़ावा दो। ऐसे करके अगर सब सोचेंगे तो थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं international business पे कमी भी आ सकती है, क्योंकि सब अपने ही देश के अगर प्रोडक्ट खरीदेंगे तो दूसरे देश के प्रोडक्ट को कौन खरीदेगा। The participation of countries in world trade is shifting. जो कंट्रीज़ का पार्टिसिपेट है वर्ल्ड ट्रेड का वो शिफ्ट हो रहा है, भाई होगा ही ना, मार्केट शिफ्ट तो होगा ही, कोई ज़रूरी थोड़ी ना कि एक प्रोडक्ट है एक ही कंट्री में रहेगा हमेशा के लिए, तो शिफ्टिंग भी हो सकती है।
हर चीज़ के फ़ायदे हैं तो हर चीज़ के नुकसान भी है। अगर मैं आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करके पढ़ा रहा हूँ तो इसका फ़ायदा ये है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग और आपकी लर्निंग हो सकती है, और नुकसान ये है कि यार आपको चाहिए जल्दी जल्दी इन्फॉर्मेशन और मैं दे रहा हूँ लेट लेट, तो नुकसान भी है फ़ायदे भी है। वो हमें डिसाइड करना होगा कि हमें क्या ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है या ज़्यादा नुकसान मिल रहा है। तो हर चीज़ में आप देखो कि जहाँ पे आपको थोड़ा सा भी ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है तो डिसीजन ले लो उसके फेवर में, अगर नुकसान ज़्यादा हो रहा है तब तो डिसीजन ले लो उसको रिजेक्ट करने का, ठीक है ना। इन वीडियोस को देख के आपका नुकसान हो रहा है तो फिर डिसीजन ले लो इस चैनल को अनसब्सक्राइब करने का, और डिसीजन ले लो ये वीडियोस को ना देखने का। फ़ायदा ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा सा भी ज़्यादा हो रहा है तो फिर देखो, ठीक है। अब आगे चलते हैं, different modes of entry in international business. International business में एंट्री करने के डिफरेंट मोड्स, डिफरेंट तरीके, अलग-अलग तरीके क्या है। मोड्स मतलब तरीके होते हैं। तो सबसे पहला है एक्सपोर्ट। अब आप एक्सपोर्ट में इतना सब कुछ मैंने आपको बता दिया कि एक्सपोर्ट का मतलब होता है अपने यहाँ पे बनाना, कंट्री में बनाना और बाहर बेच देना। तो एक बात बताओ, कंट्री ऑफ ओरिजिन कौन सी हो जाएगी? ओरिजिन मतलब क्या होती है, आप कहाँ के हो। ओरिजिन, हम इंडिया के हैं, हमारा ओरिजिन इंडिया है, ठीक है ना। तो हमें बोलेंगे इंडियन ओरिजिन पर्सन। तो वही प्रोडक्ट को अगर अपने देश में बनाने की बात हो रही है तो कंट्री ऑफ ओरिजिन इंडिया हो जाएगी, और कंट्री ऑफ डेस्टिनेशन क्या हो जाएगी, जहाँ पे इसका यूज होगा, कंज्यूम होगा। तो एक्सपोर्ट में क्या होता है कि कंट्री ऑफ ओरिजिन कोई और होती है और कंट्री ऑफ डेस्टिनेशन कहीं और होती है, ठीक है। यही तो है भैया, ओरिजिन बनाना कहीं और है और यूज़ कहीं और करना है, ये दोनों अलग-अलग होने चाहिए, अलग-अलग देश में होने चाहिए। ओरिजिन दूसरे देश में, डेस्टिनेशन दूसरे देश में, तभी उसे बोलेंगे एक्सपोर्ट। क्लियर है? और ये जो एक्सपोर्ट है वो लीगली होना चाहिए, कस्टम के पोर्ट के हिसाब से, मतलब स्मगलिंग टाइप से नहीं चीज़ें होनी चाहिए भैया, प्रॉपर चैनल से होना चाहिए, प्रॉपर लॉ को फॉलो करके होना चाहिए, अपने नाम से होने चाहिए, ठीक है ना। कि कहाँ ऐसा नहीं है कि भाई बंदूक एक्सपोर्ट कर रहे हैं, बंदूक इंपोर्ट कर रहे हैं जो कि इलीगल है, ऐसे नहीं, जो लीगल है वही हम करेंगे। अब देखो फार्मर्स की बात हो रही है, farmers rarely export grains on their own. भैया फार्मर्स कहाँ से करेंगे बेचारे, बेचारे अपने जो प्रोडक्ट या अपना जो प्रोड्यूस करते हैं वो सब्जी, चावल, गेहूँ जो भी है, वो बेचारे एक राज्य से दूसरे राज्य नहीं ले जा पाते क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इतनी ज़्यादा है, तो बेचारे एक्सपोर्ट कैसे करेंगे। तो भाई आप पढ़ो ना, मैं पढ़ रहा हूँ ना, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ऐसे किसानों की हेल्प करेंगे, हम इनके लिए लॉजिस्टिक सेटअप करेंगे, हम उनकी ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करेंगे, हम उनके लिए कंपनीज बनाएंगे और अब उनको बताएंगे कि भाई ये जो आप प्रोडक्ट बना रहे हो उसकी क्या वैल्यू है, ठीक है। लेकिन अगर हमारे देश का यूथ ही नहीं पढ़ेगा और उसको पता ही नहीं होगा कि क्या-क्या चीज़ें वो मिस कर रहा है और आगे बढ़ता जा रहा है चीज़ें छोड़ छोड़ के, तो फिर वो क्या है हेल्प करेगा। चलें आगे बढ़ें।
अब वही सारी चीज़ें हैं कि जो एक्सपोर्ट है वो साइज ऑफ business पे डिपेंड करता है, प्रोडक्ट लाइन पे डिपेंड करता है, लीगल स्टेटस पे डिपेंड करता है, डेस्टिनेशन किस कंट्री में भेज रहा है वहाँ पे डिपेंड करता है, और फ्रीक्वेंसी मतलब कितनी बार भेज रहा है उस पे डिपेंड करता है। तो ये आप एक बार प्लेन रीडिंग कर लोगे आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा टाइप है international लाइसेंसिंग। ये क्या है? international लाइसेंसिंग मतलब ये किसी बंदे ने अपना ब्रांड नेम डेवलप किया, ठीक है, आ, क्या बोले क्या बोले, जैसे मान लो कि बाहर का कोई प्रोडक्ट है, उसका ब्रांड काफ़ी सेटअप हो चुका है, ठीक है, उस ब्रांड और हम यहाँ पे वही चीज़ बना रहे हैं, लेकिन हमारी चीज़ की वैल्यू नहीं है, हमारी चीज़ का नाम नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम उससे कांटेक्ट करेंगे और हम उसको बोलेंगे भाई ऐसा है देख, तेरे लिए हम यहाँ पे माल बना देंगे, तू एक काम कर, तू अपना नाम मुझे दे दे, तू मुझे लाइसेंस दे दे कि मैं तेरे लिए चीज़ें बना सकूं। तो international लाइसेंसिंग है कि भाई जैसे Pepsi, Coca Cola, Pepsi Cola, आपको क्या है, आप जो कोक पीते हो या पेप्सी पीते हो, तो क्या ये कंपनीज अगर बाहर की है, आई थिंक कोक बाहर की है, हाँ, तो कोक अगर बाहर की कंपनी है, पेप्सी अगर बाहर की कंपनी है, तो वो जो बाहर की कंपनी यहाँ भेज रही है क्या अपने सारे कोक और पेप्सी कि भैया इंडिया के सारे लोग गांव-गांव के लोग पियेंगे? नहीं, वहाँ से कितना देंगे पानी यहाँ पे पीने के लिए, पानी तो है, एरेटेड वाटर ही तो है वो। तो उन्होंने क्या बोला, भैया ऐसा है अलग अलग लोकेशन पे अलग अलग कंट्री पे ना मैं तुम लोगों को लाइसेंस दे रहा हूँ, तुम मुझे लाइसेंस फ़ीस देते रहो और तुम हमारे कोक के अंदर या कोक के ब्रांड के नेम में, पेप्सी के नाम पे तुम बनाते रहो, वहाँ का पानी यूज़ करो लोकल में। कोक को लेके केस स्टडी ये भी है कि जब पहली बार वो किसी दूसरे कंट्री में भेज मतलब इसको बेचने की कोशिश कर रहे थे, तो उन्होंने देखा यार पानी को इस इतना ज़्यादा ट्रैवल करना है, पानी को इतना ही उस देश में लेके जाने में तो बहुत ही खर्चा हो रहा है, तो क्यों ना हम वहीं का पानी यूज़ करें और अपना बस फॉर्मूला, अपना बस लाइसेंस उस बंदे को दें। और वही देखो, तो लाइसेंसिंग के फॉर्म में यहाँ पे किसी प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं कर रहे, लाइसेंस इंपोर्ट कर लिया, लाइसेंस एक्सपोर्ट कर दिया, international लाइसेंसिंग, ठीक है। फ्रेंचाइजीज कुछ कुछ वैसा ही है, वहाँ पे लाइसेंस है, फ्रेंचाइजीज में ट्रेडमार्क दे देते हैं, उसने लाइसेंस दिया तो बना सकता है अब क्योंकि मैंने ऑथराइज कर दिया, और ट्रेडमार्क में उसका नाम दे देते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम, विंडो का operating system, product, brand name, यहाँ पे आप कैंटाबिल है या इटली की कंपनी है, पीटर इंग्लैंड है, ये सब आप देखते हो, ये सब क्या है, इसकी फ्रेंचाइजी तो है। डोमिनोज है, ये सब क्या है, फ्रेंचाइजी ले रखी है इन लोगों ने।
आगे चलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग। कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है कि किसी कोई दूसरी कंपनी के पर्सन किसी दूसरे कंट्री के लोगों को एक कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं कि भैया मेरे लिए ना तुम ये वाला प्रोडक्ट तुम ही मैन्युफैक्चर करोगे और कोई और करेगा ही नहीं करेगा, ठीक है। अब जैसे नाइके की बात करें, एन आई की, ठीक है, इसने दे दिया किसी कंट्री के बंदे को काम कि ये वाला जो प्रोडक्ट है वो तू ही मैन्युफैक्चर करेगा और इतने साल के लिए करेगा, तो कॉन्ट्रैक्ट दे दिया उसको कि मैन्युफैक्चरिंग तू करेगा, ठीक है। तो ऐसे ही करके कोई और भी प्रोडक्ट अगर किसी अदर कंपनीज के बंदे को कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं मैन्युफैक्चरिंग का कि तू ही मैन्युफैक्चरिंग करता रहे, तेरे अलावा और कोई नहीं करेगा तेरी कंट्री में, ठीक है, तो ऐसे केस भी, ऐसे business भी international business के थ्रू ही आ रहे हैं। अब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मार्केटिंग है, किसी को आपने कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जो आपकी कंट्री में नहीं है, या किसी से आपको कॉन्ट्रैक्ट मिल गया जो आपकी कंट्री में नहीं है, भाई हमारे प्रोडक्ट की ना मार्केटिंग कर तू। तो देखो सिर्फ बना के बेचना और सिर्फ किसी के प्रोडक्ट को लेना एक्सपोर्ट इंपोर्ट के अलावा और भी बहुत सारे तरीके हैं international business करने के। कॉन्ट्रैक्ट मार्केटिंग कर रहे हैं, वो बंदा कहीं और बैठा है, हम उसके प्रोडक्ट की मार्केटिंग कर रहे हैं और उससे पैसा ले रहे हैं। क्यों कर रहे हैं वो, क्यों हमसे करवा रहा है? क्योंकि यहाँ पे लोअर कॉस्ट है, कॉस्ट उसकी कम लगती है। यहाँ बैठे बैठे जर्मनी के ब्रांड की प्रमोशन चल रही है, मार्केटिंग चल रही है, बैठे बैठे यूएस के ब्रांड की मार्केटिंग चल रही है। मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स, अब यहाँ पे क्या है मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स, भैया ऐसा है तुम ना अच्छे अच्छे बंदों को ढूंढो जो हमारे लिए काम करे, मैनेजर्स को। यूएस की कंपनी में जो मैनेजर्स काम कर रहे हैं वो इंडिया के हैं, या इंडिया में बैठे बैठे उनकी कंपनीज हैं जो ऐसे बंदों को हायर करती है और उनके काम कराती है। तो भैया क्या है, इनको मैनेजरियल सर्विस मिल गई, मैनेजर्स मिल गए लोवेस्ट कॉस्ट पे, और यहाँ बैठे बैठे मैनेजर्स उनके लिए काम कर रहे हैं, तो मैनेजमेंट भी कॉन्ट्रैक्ट हो गया। जॉइंट वेंचर, जो मैंने अभी तक आपको एग्जांपल दिया ना, हीरो होंडा, मारुति सुजुकी, वो एक एग्जांपल है जॉइंट वेंचर का। मिल के बनाएंगे, लाइसेंस वाइसेंस तो छोड़ो, कॉन्ट्रैक्ट छोड़ो, मैन्युफैक्चरिंग को मिल के बनाएंगे। जैसे शादी है, जैसे यहाँ पे एग्जांपल है मैरिज का, वो क्या है, जॉइंट वेंचर ही तो है। वो किसी और फैमिली से, इधर लड़का किसी और फैमिली से, कल्चर अलग या जो भी है, सेम तो नहीं बिल्कुल कह सकते। तो एक जॉइंट वेंचर होता है कि भाई तुम्हारे पास ये चीज़ें अच्छी हैं, हमारे पास ये चीज़ें अच्छी हैं, हमारा कल्चर ऐसा है, उसको मिला के हम कुछ या आगे की प्लानिंग कर सकते हैं। तो वही चीज़ें यहाँ पे कि भाई Mahindra and Mahindra, 5 star hotel, Russian contracts, Russian company से अदर अदर कंपनी के साथ मिल के काम करेंगे, मतलब जिसमें एक से ज़्यादा business या अलग-अलग कंट्रीज़ के business मिल के काम करते हैं उसे बोलते हैं जॉइंट वेंचर।
आप प्लीज़ एक बार रीड कर लेना यार, अगर मैं इतना टाइम ले रहा हूँ तो एक बार रीड करना तो बनता है आपको। कोलैबोरेशन, ये जॉइंट वेंचर जैसा ही है, जॉइंट वेंचर जैसा ही है। देखो जॉइंट वेंचर में क्या है, joint venture deals with project in totality. यहाँ पे जॉइंट वेंचर में पूरे प्रोजेक्ट पे साथ मिलके काम करते हैं, बट कोलैबोरेशन में किसी पर्टिकुलर चीज़ों के लिए काम किया जा सकता है। Others well known as technological collaboration, जैसे कि इंडिया सुजुकी में, काइनेटिक होंडा में, हीरो होंडा में जो कोलैबोरेशन हुआ या जो जॉइंट वेंचर का काम हुआ वो सिर्फ टेक्नोलॉजी के लिए था। तो वहाँ सिर्फ टेक्नोलॉजी के लिए था, अगर सिर्फ टेक्नोलॉजी तक ही सीमित रहेगा तो कोलैबोरेशन बोलेंगे, लेकिन पूरी की पूरी मैन्युफैक्चरिंग में अगर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ओवरऑल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उसको हम जॉइंट वेंचर बोलेंगे। और क्या तरीका है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। आप अपनी कंपनी बनाओ और उसमें पैसा किसी फॉरेनर से ले लो, तो उसको क्या बोलेंगे, foreign direct investment, F D I. बाहर के लोग ने जब आपकी कंपनी में या किसी एक, एक देश के लोग किसी दूसरे देश की कंपनी में पैसा लगाएंगे, इन्वेस्ट करेंगे, तो उसी को बोलते हैं कि ये जो पैसा है वो डेस्टिनेशन कंट्री से लेके ओरिजिन कंट्री या ओरिजिन कंट्री से डेस्टिनेशन कंट्री तक पहुंच रही है। इन्वेस्टमेंट का तरीका बदल रहा है, उसी को बोल रहे हैं हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अब मान लो आपकी कंपनी में आपका कैपिटल है एक करोड़ का, नब्बे लाख किसी और फॉरेनर ने उसमें लगा रखे हैं, तो उसकी ओनरशिप किसके पास है, उसका कंट्रोल किसके पास रहेगा? ऑब्वियस सी बात है भाई, जिसके पास पचास परसेंट से ज़्यादा के शेयर्स होंगे तो बाहर का बंदा आपके business को कंट्रोल करेगा इन्वेस्टमेंट के थ्रू, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के थ्रू। अगर इंडियन रेलवे में बाहर के लोग बहुत सारे पैसे लगा देंगे तो इंडियन रेलवे किसके कंट्रोल में हो जाएगी, किसके मैनेज में हो जाएगी? फॉरेनर्स के हाथ में। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ये है कि इन्वेस्ट करना, दूसरे कंट्री के कंपनीज में इन्वेस्ट करना। आगे चलते हैं mergers and acquisitions. Mergers and acquisition में क्या होता है, जैसे मान लेते हैं एक ए लिमिटेड है किसी और कंट्री में, अ, मान लेते हैं इंडिया में, एक बी लिमिटेड है यूएस में। अब ए और बी दोनों मिल रहे हैं, मर्ज हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? मर्ज हो रहे हैं। और ये मर्ज होके ए बी लिमिटेड बन गए और ये बन गए इंडिया में मान लेते हैं। तो अब ये क्या हो गई, इससे बोलते हैं मर्जर। आपने जब मर्ज कर लिया ए और बी को, तो बी की सारी चीज़ें ए के पास आ गई ना, बी का सारा इन्वेस्टमेंट, बी का सारा पैसा, बी की सारी एसेट, बी की सारी लाइबिलिटी, तो ये मर्जर्स हो गए। ये मर्जर का एग्जाम्पल है। एक्विजिशन वही सेम एग्जाम्पल, ए लिमिटेड है इंडिया में, बी लिमिटेड है यूएस में। अब ए लिमिटेड ने बी लिमिटेड को एक्वायर कर लिया और ए लिमिटेड ही रहने दिया।
वहाँ पे क्या था, ये दोनों के दोनों साथ में मिलके आ गए वो, और यहाँ पे क्या, अब ये बी की कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं रही, बी का कुछ नहीं रहा, बी का सब कुछ ए के पास आ गया, बी की कोई ऑनरशिप नहीं रही। यहाँ पे बी की इक्वल इक्वली पार्टनरशिप है, बी के शेयर्स हैं, बी के एसेट हैं, बट यहाँ पे बी बिक गया है। मतलब एक्विजिशन में खरीदना और बेचना हो गया और मर्जर में मिल के काम करने वाली बात हो गई, ठीक है। टेक ओवर, टेक ओवर जो है वो एक्विजिशन का ही एग्जाम्पल है। टेक ओवर, किसी को टेक ओवर कर लेना मतलब खरीद लेना। जैसे कि देखो ब्रांड नेम किसी का खरीद लिया, किसी का नेटवर्क खरीद लिया, किसी का कोई ट्रेड नेम है उसको ही खरीद लिया, टेक ओवर कर लिया। तो ये सब business करने के तरीके हैं। ये सब तभी पॉसिबल है जब किसी के पास पूंजी बहुत ज़्यादा है, कैपिटल बहुत ज़्यादा है। अभी एक रिसेंटली न्यूज आई थी कि जो बिस्लरी कंपनी है वो अपनी कंपनी को बेचना चाहते थे, टाटा कंपनी उसको ख़रीदना भी चाहती थी। अब देखो टाटा का कोई business नहीं था बिस्लरी या पानी का, पानी बेचने का, राइट। तो टाटा अगर इस फील्ड में जाना चाहती है तो या तो उसको शुरू से अपना business और सेटअप सब बनाना पड़ेगा, या फिर वो क्या करे, टेक ओवर कर ले बिस्लरी का और उसका एक business बना बनाया मिल जाएगा। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब कैपिटल बहुत ज़्यादा होगी। तो इस टेक ओवर से भी आप अपने business को बढ़ा सकते हो। business करने के तरीके हैं ये सारे। Turn key project, turn key project ये होता है कि किसी कंपनी के लिए कोई प्रोजेक्ट बना के दिया, कोई फैक्ट्री बना के दिया, कोई प्लांट बना के दिया, फिर उसको हम चला भी रहे हैं, उसकी मेंटेनेंस भी कर रहे हैं। मतलब बनाना, ऑपरेट करना, पहले बना दिया सब कुछ, प्रोजेक्ट तैयार कर दिया, चला के दिखा दिया, बाद में फिर उसको ट्रांसफ़र कर दिया। तो ऐसे बहुत सारी बाहर की कंपनीज हैं जो इंडिया में टर्न की प्रोजेक्ट पे काम करती है, इंडिया के प्रोजेक्ट्स को, प्लांट को इंस्टॉल करती है, कैपिटल लगाती है, इंस्टॉल करना, ये सब इसी पे है। सारे के सारे प्रोजेक्ट्स को पूरा कर देते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, बिल्ड कर लिया, चला लिया, उस पर ट्रांसफ़र कर देते हैं इंडियन गवर्नमेंट को या इंडियन कंपनी को। तो देखो उसको business मिल गया ना, और तुम्हारे पास सारा प्रोजेक्ट भी मिल गया। बताते जब मेट्रो के पिलर्स को ऐसी जगहों पे जब पिलर्स को बनाना था या पिलर्स को लगाना था जहाँ पे जो सॉइल है, मिट्टी है, वो उसका पता नहीं चल रहा कि किस सॉइल को टेस्ट करना था, तो बताते हैं फॉरेन कंपनी की सर्विस ली थी। या ऐसी जगह सुरंग में खुदाई करनी है, सुरंग बनाना है जहाँ पे कुछ टेक्नोलॉजी चाहिए जो जल्दी ले, नहीं तो ज़्यादा टाइम लगेगा सुरंग बनाने में, तो फिर बाहर की कंपनी से हेल्प लिया था। तो ये सब एक इसका एग्जाम्पल है।
आगे है काउंटर ट्रेड। काउंटर ट्रेड क्या होता है कि भाई एक तरीके से किसी चीज़ को बाय बैक कर देना, मतलब पहले हमने अपने प्रोडक्ट को मार्केट में दिया और फिर उससे वापस ले लेना, काउंटर ट्रेड करना। काउंटर ट्रेड से भी business बनेगा। अब सोचो किसी ने अपने ज़्यादा शेयर्स मार्केट में डाल रखे हैं, वो शेयर्स वापस ले रहा है तो उसकी डिमांड बढ़ेगी, ठीक है। तो ऐसे ही अगर जॉइंट वेंचर बना है तो उस जॉइंट वेंचर को हटाना, या profit are shared in foreign exchange, profit को शेयर करना। तो काउंटर ट्रेड का मतलब क्या, for export the supplier gets proceeds in foreign exchange. Export के केस में क्या था, सप्लायर फॉरेन एक्सचेंज में ले रहा था। जॉइंट वेंचर के केस में क्या था, फॉरेन एक्सचेंज की शेयरिंग हो रही थी क्योंकि दो जने मिल के काम करने की बात हो रही थी। international लाइसेंस में क्या था, लाइसेंस भी पेड किया जा रहा था फॉरेन एक्सचेंज में। तो काउंटर ट्रेड तभी करेंगे ना, मान लो कि सब कुछ अगर हम पे ही कर रहे हैं और अगर रिसीव नहीं कर रहे, ट्रेड में सिर्फ पेमेंट ही हो रही है, फॉरेन एक्सचेंज की पेमेंट मतलब इंपोर्ट का ही हमने सिर्फ इंपोर्ट किया, पेमेंट नहीं कर पा रहे, तो एक्सपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है ताकि पेमेंट करें तो पेमेंट आए भी, काउंटर करना बहुत ज़रूरी है। तो वही सारी चीज़ें यहाँ पे बताया है। और काउंटर ट्रेड करने के बहुत सारे तरीके बताए यहाँ पे। प्योर बार्टर, भैया सिर्फ लेना देना देना नहीं है, लेना भी है। अगर हम जैसे कि किसी को गेहूं दे दिया उसके बदले चावल ले लिया तो बार्टर सिस्टम है। तो वही चीज़ बता रहे हैं कि भैया ट्रेड जो है ना काउंटर होना चाहिए, पेमेंट हो रही है तो पेमेंट आनी भी चाहिए, बाय बैक करना, काउंटर परचेज करना, बस इतना ही बहुत है। ज़्यादा आप इतना लिख भी नहीं पाओगे, बट आपको ओवरऑल जो आइडिया है उसको एक बार पढ़ना है और बस लिख देना है। अब चलते हैं ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन पे ऑलरेडी इतना डिस्कस कर चुके हैं कि भाई ग्लोबलाइजेशन की वजह से ही international business की एग्जिस्टेंस है, अदरवाइज international business तो पॉसिबल ही नहीं है। तो नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करें ग्लोबलाइजेशन को, चलो करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आई होप कि आपको कुछ ना कुछ तो समझ में आया होगा international business. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।